Hello, good evening students, this is Akash Almule once again आपका मेरे YouTube channel L L L N N LearNext Nursing में स्वागत है। आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे Bsc nursing के एडमिशन के बारे में, ठीक है। ये बेसिकली जो Bsc nursing का एडमिशन लेना चाहते हैं और जिन लोगों ने फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में चॉइस फिल कर लिया होगा <clears throat> और अभी वो Mop up round का इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए ये नोटिस है, ठीक है। तो आ, ये वीडियो थोड़ा लेट हो गया है, कल ही आया था इसका नोटिफिकेशन इक्कीस एक इक्कीस जनवरी 2023 को, बट <clears throat> हम मैं थोड़ा सा बिजी था, इसकी वजह से वीडियो बना नहीं पाया। लेकिन चलिए, होप सो मुझे सात आठ कॉल आए, कुछ लोगों के बहुत सारे डाउट थे, तो वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। होप सो मुझे लगता है आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। <clears throat> ये नोटिस नंबर 21, इसमें क्या बोला है देखते हैं हम। ओके, नोटिस नंबर 21, इसके पहले नोटिस नंबर 26 आया था, ओके, जिसमें कि जो छूट गए थे कैंडिडेट उन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था। अब नोटिस नंबर 29 आया है, इसमें क्या बोला है, preference choice filling for mop up round and list of newly permitted college of colleges of BSc nursing for academic year 2022-23। Okay, तो इसमें क्या बोला है, प्रेफरेंस एंड choice filling करने के लिए एंड न्यूली परमिटेड कॉलेजेस का ये आया है Mop up round के लिए। चलिए हम देखते हैं इसमें क्या क्या लिखा है। <clears throat> As per notice 26 of BSc nursing, it was informed that there will be no fresh preference choice filling for mop-up round. Okay. However, in the view of various applications received in the view of newly permitted colleges, it is decided by competent authority to allow a fresh choice filling to all eligible registered candidate of BSc nursing. Candidate should not uh, should note that newly permitted colleges are added for online choice preference for filling process of academic year 2022-23. इसका सीधा सीधा मतलब है 26 नंबर के नोटिस में उन लोगों ने बोला था कि there will be no fresh choice filling for <clears throat> mop up round. Okay, जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया था उन, उनके लिए था वो। बट अभी क्या हो गया कि दो चार नए कॉलेजेस आए हैं एंड बेसिकली बहुत सारे लोगों को अपने घर के पास कॉलेज अगर मिलता है तो उनको बहुत खुशी की बात है, उनका थोड़ा खर्चा भी बच जाता है जो हॉस्टल का ये वगैरह। इसी के वजह से अभी गवर्नमेंट ने, Mahacet ने डिसाइड किया कि जो कैंडिडेट अभी रजिस्ट्रेशन, जो लोगों ने रिटेंशन फॉर्म नहीं भरा था, भरा था या रजिस्ट्रेशन फ्रेश किया था या पुराना किया था, इन सभी को उन लोगों ने यहाँ पे परमिशन दे दी है चॉइस प्रेफरेंस फॉर्म भरने के लिए। ये नोटिस नंबर 29 के हिसाब से वो भी, वो भी शुरू हो गया है choice filling, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी कौन से नए कॉलेजेस ऐड हुए हैं। यहाँ पे एक कॉलेज ऐड हुआ है, यहाँ पे सीरियल नंबर दिया है, कॉलेज कोड भी दिया है, कोर्स भी दिया है and the college name of institution और कितने कैंडिडेट लिए हैं दे यानी एडमिशन ले सकते हैं वो भी यहाँ पे दिया है। ओके, और ये भी उन्होंने बोला है आ, कि ये फॉलोइंग कॉलेजेस है will be allotted only after the permission from the central council of government of Maharashtra. Okay, आप प्रेफरेंस भर सकते हैं बट इन लोगों को परमिशन अभी तक फुल्ली नहीं मिला है, थोड़े थोड़ा बहुत अभी भी बा, बाकी है। उन्होंने बोला है कि सिर्फ central council of government of Maharashtra का एम यू एच एस का जो है वो परमिशन मिलने की देरी है, बट मुझे लगता है कि मिल जाएगा तभी ये कॉलेजेस की लिस्ट आई है, तो आप भर सकते हो फॉर्म। एक नवी मुंबई का कॉलेज है, G D Pol foundation college of nursing, वहाँ पे सौ B Sc Nursing का एडमिशन है। प्लस ये S H T institute of nursing education paramedical science Dombivli जो कि मुंबई का, ये मुंबई के दोनों कॉलेज है, वहाँ पे पचास स्टूडेंट है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये दोनों कॉलेज आप प्रेफरेंस भर सकते हो। अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि इंस्ट्रक्शन, या ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कैंडिडेट को, इसी के बारे में बहुत सारे इतने कॉल मैंने रिसीव किए कि उन लोगों को बहुत डिफिकल्ट था कि सोचना क्या होगा, कैसे होगा। ठीक है, हम सब डिसाइड, हम यहाँ पे सब डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला इंस्ट्रक्शन क्या दिया है, कौन भर सकते हैं। देखो, all the eligible registered candidate for BSc nursing can can fill the preference choice during mop up round. Okay, यहाँ पे सीधा सीधा बोला है ऑल द रजिस्टर्ड कैंडिडेट, यानी राउंड टू कैप, जो कैप राउंड टू था, था जो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी को जो आया था, ठीक है, उसमें जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया था वो भी अभी Mop up round के लिए प्रेफरेंस फॉर्म भर सकते हैं। ओके, और जो लोग नए से अभी जो 26 नंबर का ये आया था, नोटिस आया था, उनके लिए वो जो फ्रेश कैंडिडेट को बोला था वो भी भर सकते हैं। ये क्लियर हो गया। अभी नेक्स्ट नेक्स्ट इसमें क्या बोला है, candidate who are joined in round two and not filled status retention form can fill the preference for this round. Such candidate if fails to fill preference choice during this round, the preference choice fill round uh, during round two will be operated. Okay, <clears throat> यहाँ पे क्या बोला है सीधा सीधा, जो लोग राउंड टू में जिन लोगों का कॉलेज अलॉट हो गया था, ज्वाइन भी कर लिया, अलॉट हो गया था, एडमिशन भी वहां पे जाके कर लिया है, एंड बट उन लोगों ने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म नहीं भरा है, वो लोग भी अभी इस Mop up round में प्रेफरेंस फॉर्म भर सकते हैं। अगर वो लोग प्रेफरेंस चॉइस फिल भरने से अगर रह जाते हैं, ऐसे कैंडिडेट को यही जो सेकंड राउंड में जो मिला है during the this round the preference choice fill during round two will be operated. जो राउंड टू में जिन लोगों ने प्रेफरेंस चॉइस फिल भरा है उसी तरीके से वो ऑपरेटेड होंगे, यानी वही से उन लोगों को कॉलेजेस मिल सकते हैं, ऊपर नीचे आ, हो बेटरमेंट के चांसेस है उसमें, अगर नहीं भरते है तो ठीक है।
द नेक्स्ट है candidate who have filled the status retention form and now wish to participate in the mop up round should fill preference choice. Okay, यहाँ पे अभी तीसरे पॉइंट में क्या बोला है, जिन लोगों ने कॉलेज मिल गया था और स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भी भर दिया था, वो लोग भी Mop up round में जा सकते हैं, प्रेफरेंस चॉइस फिलम फिल कर सकते हैं। Such candidate if fails to fill the preference choice the status retention will not be cancelled. Okay, अगर ये अभी इस Mop up round में अगर इन लोगों ने नहीं भरा फॉर्म, तो वही जो कॉलेज उन्होंने उन लोगों ने स्टेटस रिटेंशन वो कॉलेज चूज किया था, स्टेटस रिटेंशन उन लोगों ने भर लिया था, वही कॉलेज उनको अलॉट रहेगा, वो कैंसिल नहीं होगा। नेक्स्ट फोर्थ क्या है, candidate who were allotted a seat in round 2 but did not join the allotted seats must fill new preference choice to be eligible for round. Okay, ये राउंड में एलिजिबल होने के लिए जिन लोगों ने राउंड 2 में जिन लोगों को कॉलेज अलॉट हुआ था बट किसी कारणों के वजह से, जैसे दूर है कॉलेज, फीस ज़्यादा है, या फैकल्टी अच्छी नहीं है, या हॉस्पिटल नहीं है वहाँ पे प्रैक्टिस के लिए, ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट अभी वो प्रेफरेंस अभी भी भर सकते हैं ये Mop up round में। Okay, if such candidate fails to fill the preference choice, such candidate will not be considered for subsequent round. अगर क्या हो गया, अगर वो लोग जो जिन लोगों ने उस टाइम पे अलॉट हुआ था बट उन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया था, इन लोगों ने अभी अगर प्रेफरेंस फॉर्म नहीं भरा तो नेक्स्ट राउंड के लिए वो एलिजिबल नहीं रहेंगे। ठीक है, देन <clears throat> नेक्स्ट है, if candidate is allotted a seat during mop up round it is mandatory to join allotted college. ये सबसे बड़ी चीज़ है। इन्होंने क्या बोला है my dear students, mop up round में अगर आपके सिलेक्टेड 2 3 4 कॉलेज अगर दोगे, ठीक है, अगर वो कॉलेज में से मिल जाता है आप लोगों को, तो वहाँ पे आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा, 4 कॉलेज 3 कॉलेज। तो मैं आपसे यही बोलूँगा, आपको अगर Mop up round में जाना है तो बेसिकली आप आपको जो कॉलेज में जाना है, 2 या 3 4 कॉलेजेस का ही नाम दे दो जहाँ पे आप मिल गया तो आपको एडमिशन करना ही है, ऐसे ही कॉलेज में देना, अदरवाइज आपको Mop up round में आप प्रेफरेंस नहीं भरना। ठीक है, बट जिन लोगों ने कुछ नहीं हुआ है तो ऐसे लोग भर सकते हैं। नेक्स्ट कैंडिडेट सिक्स्थ पॉइंट क्या है, candidate allotted a seat in a mop up round are not eligible for online stray vacancy round. Okay, अब सीधी सीधी बात है, कैंडिडेट जिन लोगों को अलॉट हुआ है seat, <clears throat> okay, candidate allotted a seat in mop up round are not eligible for online. Okay, जिन लोगों को Mop up round में अगर कॉलेज मिल जाता है तो उसके बाद जो ऑनलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड होने वाला है, ऑनलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड जो होने वाला है इसके बाद का, उसमें उन लोगों को चांस मिलेगा नहीं, क्योंकि उन्होंने सीधा बोला है अगर Mop up round में आपको कॉलेज मिलता है तो आपको ज्वाइन करना पड़ेगा, उसमें स्टेटस रिटेंशन या नहीं रिटेंशन वो ऐसा कुछ नहीं रहेगा, आपको सीधा सीधा वहाँ पे ज्वाइन करना पड़ेगा। एंड अगले जो भी राउंड हो गए, जो ऑनलाइन स्ट्रे मैट्रिक्स जो भी वैकेंसी राउंड होगा उसमें आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो बेसिकली ये नोटिस आया है किसके तरफ से, Mahacet की तरफ से। तो होप सो आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि क्या करना पड़ेगा। हाँ, अब बहुत सारे स्टूडेंट का सवाल ये था कि सर हमने राउंड टू में हमको कॉलेज अलॉट हो गया है और हम लोगों ने वहाँ पे एडमिशन भी कर ली है, स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भी भर दिया है या नहीं भरा है, तो अभी हम मॉपअप में जा सकते हैं क्या? ठीक है, तो आपको सीधी सीधी बात बोल दूं, यहाँ पे ऐसा कुछ बोला ही नहीं है कि आप आ, कि जा सकते या नहीं जा सकते, जा सकते हैं, ये बोला है। अब दूसरी बात ये है कि उनका सवाल क्या था लड़कों का कि सर हमको वो जो जिस कॉलेज में हमने एडमिशन किया वहाँ से डॉक्यूमेंट एंड हमको जो पैसा भर दिया है पचास हज़ार का डीडी, वो हमको वापस मिलेगा क्या नहीं मिलेगा? मुझे लगता है इसमें इसमें ऐसा कुछ जिक्र नहीं किया है कि आपको पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, दोनों चीज़ें। अब गवर्नमेंट ने इतना बड़ा डिसीजन ले लिया है कि आपको एक और चांस दे रहे Mop up round में जाने का, तो होप सो दोस्तों मुझे ये लगता है कि उन्होंने कुछ सोच समझ के ही ये डिसीजन लिया होगा। तो मेरे हिसाब से आप सीधा अगर आपको आपको आपका फेवरेट कॉलेज नहीं मिला है तो Mop up round में आप हिस्सा ले लो, आप भर दो। जो भी जहाँ पे भी आपने कॉलेज में जाके एडमिशन कर लिया है कि नहीं हमारा एडमिशन हमको मिला है तो हमने करना चाहिए, ऐसा अगर सोच के आपने पैसा भी भर दिया, डॉक्यूमेंट भी दे दिया, तो कोई डरने की बात नहीं है। आपको हंड्रेड परसेंट मुझे लगता है कि वो कॉलेज से आपको सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ या वन फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ जो भी रहेगा वो कट जाएगा, बाकी का डीडी और आपके जो भी डॉक्यूमेंट रहेंगे वो आपको वापस मिलेंगे। क्योंकि ये सवाल बहुत लोगों का है, बहुत यानी थाउजेंड्स ऑफ लोगों का, तो बिना डरे आप अगर आपको चाहिए, आपको पार्टिसिपेट करना है तो डेफिनेटली आपने ये राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहिए, आपके फेवरेट कॉलेज अगर मिला नहीं है, है तो। तो चलिए होप सो आपको ये वीडियो अगर पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। आपको कुछ भी डाउट है comment बॉक्स में डाल दीजिए, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। थैंक यू, जय हिंद दोस्तों।